राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी, आपकी braj ki rasoi में। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। देखिए, ये लाल शिमला मिर्च है, हरी शिमला मिर्च थी वो, ये एक टमाटर है, ये मिर्ची है, ये धनिया है, ये गाजर है। और आपको तो पता चल ही गया होगा, सर्दियों का मौसम है, ये मटर है, सर्दियों का मौसम है, मटर, गाजर, बथुआ, पालक, मेथी सब बहुत भरपूर मात्रा में आ रहे हैं। और ये देखिए, ये मैंने आलू पतले पतले स्लाइस काटे हैं, ऐसे ही पतले पतले काटने हैं आपको। और ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, आप एक बार बना कर देखना। हाँ, ये सब्ज़ी ही है। मैं इसमें तेल चढ़ा रही हूँ कढ़ाई में, और ये तेल गरम हो जाएगा तब मैं इसमें गाजर डालूँगी। तेल थोड़ा गरम हो जाए फिर इसमें गाजर डाल। आप ये मत समझना कि ये बहुत तेलीय ऑयली ऑयली हो जाएगा, ये बहुत ज़्यादा बेकार लगेगा, नहीं, बिल्कुल भी तेलीय नहीं होता है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं होता है। मैं तेलीय बोलती हूँ, ऑयली नहीं होता है ज़्यादा बिल्कुल भी, और बहुत स्वादिष्ट बनता है। ये सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनती है। देखो, अब मैं इनको तल लेती हूँ, और ऐसे ही तीन चार मिनट, कम से कम चार पाँच मिनट, गाजर है ना तो थोड़ा टाइम लेती हैं। देखिए कलर चेंज होने लग गया ना इनका, बस ये पाँच मिनट छः मिनट पकाने के बाद ये ऐसी हो गई। अब मैं इनको उतार लेती हूँ, हैं, फिर मैं दिखाती हूँ आपको। आप एक बार बना के देखिए, बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनती है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। आप बना कर देखिए, बहुत स्वाद। और मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ इसमें, कुछ खास मसाले भी नहीं हैं, फिर भी ये बहुत स्वादिष्ट बनती है, बहुत ज़्यादा। आप पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए, आपका मन करे जैसे किसी भी रोटी के साथ खाइए, बाजरे की के, मक्का की, ज्वार की। ये मैंने आलू डाल दिए। आलू मैंने बहुत पतले पतले कट किए, लंबे लंबे। आप चाहें जैसे भी कट कर सकते हैं, लेकिन थोड़े से पतले रखोगे तो सही जल्दी से हो जाते हैं, ये तल जाते हैं, है ना। ये आलू तो बहुत जल्दी तलते हैं, आलू में इतना टाइम नहीं लगता, गाजर में थोड़ा टाइम लगता है, आलू में इतना टाइम नहीं लगता है। आलू तो चार मिनट में, तीन चार मिनट में ही पक चुके थे, और पाँच छः मिनट लिए थे गाजर ने, क्योंकि गाजर टाइम लेती है। ये देखिए, ये भी कलर चेंज होने लग गया आलूओं का। अब ये पक चुके हैं, ये तो पूरी तरह से ही पक चुके हैं। अब मैं इनको उतार लूँगी। बहुत बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनी थी, बहुत स्वादिष्ट बनेगी। आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
देखिए बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनेगी। आप ज़रूर एक बार ज़रूर बनाइए। ठंडी का मौसम है, बड़े बच्चे, बूढ़े सब, सबको पसंद आती है। बच्चे नहीं खाते हैं ना बहुत से, सबको पसंद आती है। अच्छा ये मैंने हरी और लाल शिमला मिर्च डाल दी है। एक लाल थी, एक हरी थी। शिमला मिर्च डाल दी है मैंने। और शिमला मिर्च का भी टेस्ट इसमें बहुत ये ज़रूरी नहीं है आपके पास नहीं हो शिमला मिर्च तो कोई बात नहीं है। आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं, लहसुन भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको तो पता ही है, मैं नहीं, हमारे घर में कोई खाता नहीं है, इसलिए मैं डालती नहीं हूँ। और बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है ये, बहुत स्वादिष्ट। ये देखिए, अब ये मैं, ये भी मैंने तल के निकाल ली है और अब मैं इनको छौंकूँगी जब आपको दिखाऊँगी, बहुत स्वादिष्ट बनती है। और तेलिया नहीं होती है ये, ऑयलिया नहीं होती ज़्यादा, बहुत कम हो। अब थोड़ी बहुत तो ने का तो होती है, जैसे आजकल कल लोग खाते भी तो तेल का ही तला हुआ ज़्यादा है, उससे तो अच्छी है ये, खा के देखना बहुत स्वादिष्ट बनती है, तेलिया नहीं लगती, मुझे तो लगी लगी नहीं। आप एक बार बना के ज़रूर देखना, बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनती है। अब देखिए मैंने इसमें से तेल निकाल दिया है और अब मैं इसमें छौंक लायक तेल रखा है। मैंने इसमें चौथाई चम्मच के बराबर मैंने अजवाइन डाली है, राई डाली है और चौथाई चम्मच ही जीरा डाला है, एक चम्मच भर के हल्दी पाउडर डाला है। और अब इसमें मैं डाल देती हूँ हरी मिर्च, टमाटर, ये पिसा धनिया एक चम्मच, हरी मिर्च टमाटर डाल दिए इनको मैंने। ये तेज़ हो रही थी ना चूल्हा, गैस चूल्हा तो था नहीं जिस पे कम बढ़ती हो जाए, तो ये बहुत तेज़ हो रही थी कढ़ाई, तो मैंने इसमें फटाफट से डाल दिया है टमाटर और ये सब, मटर को भी डाल दिया। मैं पानी डाल के मटर को पका लेती हूँ थोड़ी सी देर, क्योंकि कच्ची थी मटर, मटर को नहीं तला था मैंने इसको, ये कच्ची थी इसलिए मैं इसको पका लेती हूँ थोड़ी। और एक चम्मच हल्दी मैंने ऊपर से और डाल दी है, क्योंकि इसमें कलर नहीं आ रहा था। लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ मैं ज़्यादातर, मुझको लोहे की कढ़ाई में सब्जी बनाना बहुत पसंद है और बनाना, खिलाना, खाना बहुत पसंद है। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और <clears throat> अब मैं इसमें, आप अगर इसमें अदरक, लहसुन, प्याज सब डाल सकते हैं, आपको अच्छा लगता है, आप खाते हो, आप डाल सकते हैं। मैंने कुछ भी मसाले नहीं डाले ज़्यादा। अब मैं ये गाजर डाल के पका लेती हूँ इनको थोड़ा। ये गाजर थोड़ी सी फिफ्टी परसेंट क्या तीस परसेंट के करीब कम थी, कम पकी थी, तो वो मैं पका लेती हूँ। ये मटर के साथ पक जाएगी ये। अब फिर मैं आपको पूरी सब्ज़ी बना के दिखाती हूँ। ये देखिए अब इसमें ले।
मैंने इसमें शिमला मिर्च डाल दी है और ये शिमला मिर्च भी डाल दी है मैंने दोनों तरह की। और अब ये देखिए करीब करीब पक गया बिल्कुल। अब इसका पानी भी सूख गया, पक गया। अब मैं इसमें डाल दूँगी आलू। ये देखिए बिल्कुल अब ये बन गई सब्ज़ी, ये पक चुकी है। और ये देखिए अब मैंने ये आलू डाल दिए। आलू देखिए कितने बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है, बहुत स्वादिष्ट। ये देखिए बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बने बनती है। आप एक बार बना के ज़रूर देखिए। मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि मेरे बच्चे के परहेज़ थे तो मैंने इसमें अमचूर वगैरह कुछ भी नहीं डाला। आप सब कुछ डाल सकते हैं। और अब मैं कोशिश करूँगी कि उसके लिए अलग से बना दिया करूँगी और वीडियो में हम सबके लिए अलग से बनाऊँगी। तो बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है, बहुत स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए, देखने में भी अच्छी लग रही है, खाने में जितनी देखने में अच्छी लग रही है उससे ज़्यादा अच्छी खाने में थी स्वादिष्ट ये। बहुत स्वादिष्ट बनी थी ये। ये देखिए अब बन गई ना, अब इसमें हरा धनिया डाल दिया। ये देखिए अब इसके, अब ये सब्ज़ी बन चुकी है। अब मैंने हरा धनिया डाल दिया है। अब इसको चला देती हूँ, मिक्स कर देती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये बन गई ना, बिल्कुल बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनी है। इसको आप चावल के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी बहुत स्वादिष्ट लगती है ये। के पूड़ी, पराठे, रोटी। ये देखिए आप सब्ज़ी सर्व कर दी है मैंने। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में।